हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। SSC CHSL 2019 tier 1 के एनालिसिस का आप सभी लोग वेट कर रहे हो, तो एनालिसिस आज शाम तक कंप्लीट आ जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं सुबह से उसी में लगा हुआ था, दो तीन घंटे ऑलरेडी काम कर चुका हूँ डेटा पे, और मुझे लग रहा है चार से चार घंटे के आसपास और लग सकते हैं कंप्लीट एनालिसिस करने में। तो शाम तक पूरी कोशिश रहेगी कि आपको एनालिसिस मिल जाए। आज मैं कुछ और काम नहीं लेके चल रहा। बाकी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है SSC CGL 2019 tier 2 aspirants के लिए भी और SSC CPO 2020 aspirants के लिए भी। आपको पता है chsl में क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का लेवल काफ़ी ज़्यादा वेरी करा है, बहुत डिफिकल्ट शिफ्ट्स भी आई हैं, ईजी शिफ्ट्स भी आई हैं। तो अब cgl में इसमें बहुत ज़्यादा टाइम तो है नहीं, और हर एक बंदा यहाँ पे सारे के सारे सेट्स सोल्व करना पॉसिबल भी नहीं है, और बहुत जो ईजी सेट्स हैं उन्हें सोल्व करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो आप लोगों के लिए अभी मैं एनालिसिस कर रहा था तो मैंने कुछ चीज़ें देखी हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इंग्लिश के लिए, और उसमें मैं क्या प्रोवाइड करूँगा वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो जिन लोगों ने फॉर्म भरा है chsl का अभी तक हमारे सर्वे में, वो हैं तिरानवे सौ इकतालीस लोग, जिनमें से जो डेटा मैंने करेक्ट किया है, जो फालतू के एंट्रीज थी वो हटाई हैं, तो मेरे पास चौरासी सौ छः लोगों का डेटा है जो सही है मेरे हिसाब से, ठीक है। उसी को यूज करके हम एनालिसिस करेंगे। अच्छा, एनालिसिस में जो 26 अक्टूबर के लोग थे, जिन्होंने 26 अक्टूबर को शिफ्ट 1, 2 और 3 में पेपर दिया होगा, उनकी एंट्रीज काफ़ी कम आई हैं, ठीक है। 26 अक्टूबर शिफ्ट 1 में सिर्फ 5 लोगों ने दिया है, शायद शिफ्ट 2 और शिफ्ट 3 में सिर्फ तीन-तीन लोगों ने डेटा एंटर कराया है। तो उनका एनालिसिस करना इंपॉसिबल है इतने कम डेटा के साथ। बाकी मैं मानता हूँ शायद 26 अक्टूबर को जिन लोगों का पेपर हुआ है, बहुत ही कम लोगों का पेपर हुआ होगा, जिसकी वजह से उन्हें हो सकता है नॉर्मलाइजेशन में नुकसान झेलना पड़े, क्योंकि हम पहले भी देखते हुए आए हैं जिस शिफ्ट में मैक्सिमम लोग पेपर देते हैं उसमें सबसे ज़्यादा फायदा मिलता है लोगों को, और जिस शिफ्ट में सबसे कम लोग पेपर देते हैं उसमें नॉर्मलाइजेशन की वजह से नुकसान भी होता है, ठीक। अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर मैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करूँ तो जो टॉप 5 शिफ्ट्स हैं जिसमें सबसे मुश्किल पेपर पूछा गया था वो था 13 अक्टूबर की शिफ्ट 2, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए 13 अक्टूबर की शिफ्ट 1, फिर, फिर 18 मार्च की शिफ्ट 1, उसके बाद है 14 अक्टूबर की शिफ्ट 2, और अगर हम देखेंगे 19 अक्टूबर की शिफ्ट 1, ठीक है। एवरेज स्कोर देख सकते हो, 50 में से लोग सिर्फ 19 नंबर स्कोर कर पा रहे हैं इन दोनों शिफ्ट्स में, इसमें 20, इसमें 22, इसमें 22 और यहाँ पे ये 35। अगर मैं बात करूँ ये वाली 19 अक्टूबर की शिफ्ट 1 को, फिर भी आप हार्ड शिफ्ट में नहीं काउंट करो, स्टार्टिंग की 4 शिफ्ट देखोगे ना, ये 4 शिफ्ट के पेपर एक्चुअली में काफ़ी डिफिकल्ट हैं, थोड़े लेंथी भी हैं। तो 13 अक्टूबर शिफ्ट 2 और 13 अक्टूबर शिफ्ट 1 का पेपर तो मैं आपको unacademy पे ऑलरेडी सोल्व करा चुका हूँ, ठीक है। उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, आप डायरेक्टली वहाँ से सोल्व कर सकते हो, वो बाइलिंगुअल क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको, ठीक है। वो सोल्व करना बहुत अच्छे सेट्स हैं, cgl मेंस के हिसाब से बहुत प्यारे सेट्स हैं, बहुत नए टाइप के क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। और सबसे मुश्किल अगर मैं शिफ्ट की बात करूँ जो मुझे लगी, 13 अक्टूबर शिफ्ट 1 फिर भी थोड़ा कंपेरेटिवली ईजी थी, किससे, 13 अक्टूबर शिफ्ट 2 से। ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट शिफ्ट रही है मेरे हिसाब से क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के। कल ही मैंने इसका सोल्यूशन कराया था, Telegram चैनल पे भी लिंक है, आप वहां से देख सकते हो। बाकी जो शिफ्ट्स रह गई हैं डिफिकल्ट शिफ्ट्स में, जैसे 14 अक्टूबर की शिफ्ट टू और 18 मार्च की शिफ्ट वन, इन दोनों को भी मैं आपको unacademy पे सोल्व करा दूंगा। पोल की हेल्प से करते हैं जिससे कि आपको भी मौका मिले, आप भी क्वेश्चन का आंसर कर पाओ, तो आपको टाइम मिल जाता है सोल्व करने के लिए। और इनकी पीडीएफ्स अलग से मैं प्रोवाइड करूंगा इन चारों शिफ्ट्स की, जिसमें आंसर मार्क्ड नहीं होगा, जिससे कि आप खुद चेक कर पाओ कि आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा। आप टाइम देख के खुद भी चेक कर सकते हो, ठीक है। वरना सेशन देख लोगे उसमें भी इस तरह से चीज़ें चलेंगी तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अच्छा, अगर मैं बात करूँ इंग्लिश की, तो इंग्लिश में लेवल बहुत ज़्यादा वेरी नहीं करा। मतलब आप देखोगे यहाँ पे जो सबसे हार्ड शिफ्ट रही वो रही इक्कीस अक्टूबर शिफ्ट टू की, इसमें कम लोगों का डेटा आया, तो ये डेटा थोड़ा चेंज भी हो सकता है क्योंकि सिर्फ अट्ठावन लोगों का डेटा था इस शिफ्ट से। तो आप देखोगे इंग्लिश में यहाँ पे उनतीस पॉइंट नाइन वन स्कोर गया था, सत्रह मार्च शिफ्ट थ्री, सोलह अक्टूबर शिफ्ट वन, सत्रह मार्च शिफ्ट टू, इनके में कम स्कोर गया। बाकी यहाँ पे सब पर लगभग ऐसे ही है, बत्तीस तैंतीस चौंतीस एवरेज ऐसे जा रहा है, पैंतीस छत्तीस, फिर फाइनली आपका थर्टी नाइन तक। तो जो रेंज है ना, ये हमारे पास बहुत बड़ी रेंज नहीं है इंग्लिश में, दस नंबर की रेंज है। जबकि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में बात करूँ तो रेंज हमारी बीस नंबर से लेके एवरेज स्कोर आपका छियालीस नंबर तक भी जा रहा है। मतलब तेरह अक्टूबर की शिफ्ट तीन इतनी ईजी थी कि लोग एवरेज में छियालीस नंबर स्कोर करके आ रहे हैं, जिसमें तीन सौ लोगों का डेटा है, ठीक है। तो क्वांट में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन, और जो इजी शिफ्ट्स है ना, ये चालीस चालीस एवरेज स्कोर जा रहा है। ये सारी शिफ्ट्स आप सोल्व नहीं भी करोगे तो फर्क नहीं पड़ता, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जो मैंने इंपॉर्टेंट शिफ्ट्स बताई आपको यही सबसे ज़्यादा सोल्व करनी है, बाकी जो चालीस से नीचे नीचे वाली ये वाली सोल्व करके चले जाना, बाकी स्टार्टिंग की चार तो कर ही लेना, ठीक है। इनका सोल्यूशन मैं भी आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। और Telegram चैनल पे मैंने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की कंपाइलेशन प्रोवाइड कर दी थी इंग्लिश लैंग्वेज में, और इंग्लिश की ओवरऑल कंपाइलेशन मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ सभी शिफ्ट्स की, वहाँ से आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हो। और भी बहुत सारी कंपाइलेशन Telegram चैनल पर अवेलेबल है, वो देख लेना। और जो अभी मैंने चार शिफ्ट बताई क्वांट की, इसके विदाउट आंसर्स वाली पीडीएफ भी मैं जल्द ही Telegram चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा आपको, ठीक है। तो ये cgl मेंस के लिए और C, C P O twenty twenty exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शिफ्ट्स हैं, इन्हें जरूर देख के जाएँ। और उसके बाद unacademy पे कुछ free previous year test series चलती है, उसमें आप एनरोल कर सकते हो, ठीक है। नौ नवंबर से लेकर सत्ताईस नवंबर तक चल रही है। ये पूरा शेड्यूल दे रखा है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday कैसे कैसे सीरीज होगी, तो आप इसमें एनरोल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दे दूंगा। अब मैं बता रहा था ना, मैंने आपको सॉल्यूशंस करा दिए हैं, तो आप देखोगे यहाँ पे दस तारीख को हमारा सोल्यूशन हो गया था तेरह अक्टूबर शिफ्ट टू के सभी क्वेश्चन का, बिल्कुल बेसिक से भी, और जो डायरेक्ट अप्रोच हो सकती है क्वेश्चन को सोल्व करने की वो भी बता दी थी मैंने, एग्जाम बेस्ड अप्रोच, कुछ फॉर्मुलाज भी बता दिए थे। ऐसे ही तेरह अक्टूबर शिफ्ट वन का जो सबसे हार्ड शिफ्ट है ये दोनों, इन दोनों का सोल्यूशन मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। बाकी जो बची हुई दो शिफ्ट हैं हार्डेस्ट, उनका सोल्यूशन कल और परसों हो जाएगा। टाइमिंग याद रखना, दो बजे होगी क्लास, दो से साढ़े तीन, दो से साढ़े तीन। कुछ और पूछना है आपको मेंस के लिए वो भी आप साथ के साथ वहाँ पे पूछ सकते हो, तो उसमें फॉलो कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक है, और भी बहुत सारी वीडियोज हैं जो आप देख सकते हो, जिनकी पीडीएफ्स भी अवेलेबल है। ये सारी फ्री क्लासेस हैं, इसके लिए कुछ भी आपको पे नहीं करना, ठीक। तो ये सारी चीज़ें थी इससे रिलेटेड। बाकी Telegram चैनल पर सब कुछ मिल ही जाता है आपको। साथ ही साथ जो लोग unacademy plus से अपनी पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो उन्हें याद रखना है आर बी टेन कोड। ये सभी कैटेगरीज में आप यूज कर सकते हो, चाहे आप SSC CGL, CHSL, CPO, M किसी भी एग्जामिनेशन की SSC की तैयारी कर रहे हो या फिर बैंकिंग के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो या फिर रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी, सीएससी, सभी एग्जाम्स के लिए कोड एप्लीकेबल है। इस कोड को अप्लाई करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। ये मेरा रेफरल कोड है और unacademy पे प्राइस हाइक होने वाला है SSC exams के लिए जल्द ही, ये मेरे पास सूचना मिली है। तो जो लोग unacademy से तैयारी करना चाहते हैं cgl 2020, chsl 2020 की, तो वो जल्द से जल्द एनरोल कर लें बैचेस में, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा पे ना करना पड़े। बाकी अब पता नहीं कितना बढ़ेगा या कब से बढ़ेगा, ये कहना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन यस प्राइस हाइक हो सकता है। तो अगर प्राइस एक कंसर्न है तो आप, और unacademy से आपको पूरी तैयारी करनी है तो आपको जल्दी ज्वाइन कर लेना चाहिए। बाकी एक नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है 16 नवंबर से cgl 2020, chsl 2020 के लिए, उसमें आप एनरोल कर सकते हो। उसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैं पढ़ा रहा हूँ, जिसमें 18 अक्टूबर से मेरा बैच स्टार्ट हो जाएगा। ज्योमेट्री से हम शुरुआत करेंगे एडवांस मैथ्स की, उसके बाद सारी चीज़ें चलती रहेंगी। इस तरह से संभवी मैम है, सुमित गोयल सर है, अंतरा मैम है, उनकी क्लासेस आप देख सकते हो। बाकी unacademy पे जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं सबकी क्लासेस एक बार रेफरल कोड अप्लाई करने के बाद, सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप देख ही सकते हो, तो उसमें कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। बाकी मेरा कोर्स रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल है, वो भी आप वहाँ पे देख सकते हो। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। बाकी मेरे चैनल पे क्वांट की बहुत सारी वीडियो हैं जो आप देख सकते हो, जिनसे अपनी तैयारी कर सकती हो। So bye bye, take care and शाम को मिलते हैं chsl के एनालिसिस के साथ। सो जय हिंद।